डिप्टी सीएम टीएस सिंहदेव ने कांग्रेस विधायक बृहस्पति सिंह के आरोप पर पलटवार किया है। उन्होंने कहा कि दो दिन की तैयारी से चुनाव नहीं लड़ा जा सकता और प्रत्याशी के चयन के लिए कई दौर के सर्वे report का सहारा लिया जाता है। पार्टी ने नब्बे में से तिरासी सीटों पर प्रत्याशियों की घोषणा की है। वहीं टीएस सिंहदेव ने बगैर नाम लेते हुए नसीहत देते हुए कहा कि पार्टी से जिनके जुड़े रहने की भावना है, उन्हें पार्टी आलाकमान का निर्णय मानना चाहिए। विधायकों की टिकट काटने पर उनकी नाराजगी पर टीएस सिंहदेव ने कहा कि कांग्रेस से जुड़ने की जिनकी भावना है, उनको कांग्रेस हाईकमान का निर्णय स्वीकार करना चाहिए और कांग्रेस परिवार के दायरे में बने रहना चाहिए। वहीं व्यक्तिगत बातें अलग होती है कि मैं की बात होगी तो फिर वो पार्टी की बात नहीं रह जाती। चर्चाएँ कई प्रकार की होती है, अपवाद भले हो, लेकिन इस बार की प्रक्रिया में मैंने देखा है कि जो निर्णय हुए हैं ये व्यक्तिगत किसी की राय से बहुत कम और अमूमन सर्वे कराए गए हैं, सघन सर्वे कराए गए हैं, अनेकों एजेंसी के माध्यम से सर्वे कराए गए हैं और उस सर्वे में जो बातें सामने आई हैं उसके आधार पर निर्णय हुए हैं। पूरे नब्बे विधानसभा सीटों में लगभग यही स्थिति है।
ये नाम जो कैंडिडेट्स हैं उनकी सूची आई है, तिरासी लोगों के नाम घोषित हुए हैं, सात लोगों के नाम बाकी हैं। चुनाव के संदर्भ की तैयारी दो दिन की नहीं हो सकती। एक चुनाव बीतता है तो अगले चुनाव की तैयारी चालू हो जाती है। जो आप काम करते हैं, लोगों से संपर्क करते हैं, ये सतत प्रक्रिया बनी रहती है। ऐसा नहीं होता कि अब चुनाव आ गया तो नया काम चालू होना है। इसी सिलसिले को बरकरार रखते हुए अब अंतिम समय प्रबंधन का है, तो प्रबंधन के लिए सभी साथ में बैठ के जिम्मेदारियां अपने अपने क्षेत्र में इकाइयों की, पोलिंग बूथ की लेंगे। कांग्रेस से जुड़ने की जिनकी भावना है तो उनको कांग्रेस हाईकमांड का निर्णय स्वीकार करना चाहिए और कांग्रेस परिवार के दायरे में बने रहना चाहिए। व्यक्तिगत बातें अलग होती हैं कि मैं तो मैं की बात होगी तो फिर वो पार्टी की बात नहीं रह जाती। चर्चाएं कई प्रकार की होती हैं, अपवाद भले हों, लेकिन इस बार की प्रक्रिया में मैंने देखा कि जो निर्णय हुए हैं ये व्यक्तिगत किसी की राय से बहुत कम और अमूमन सर्वे कराए गए हैं, सघन सर्वे कराए गए हैं, अनेकों एजेंसियों के माध्यम से सर्वे कराए गए हैं और उस सर्वे में जो बातें सामने आई है उसके आधार पर निर्णय हुए हैं। पूरे नब्बे विधानसभा क्षेत्र में लगभग यही स्थिति है।